सो हेलो गाइस, सबसे पहले आप लोगों को हैप्पी न्यू ईयर। और आज के इस अनोखे दिन और सबसे साल के सबसे पहले दिन आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया हूँ एक बिल्कुल ब्रांड न्यू एनिमे च्वांगवा एनिमे। तो तो आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस एनिमे में मेरे चैनल पे कॉपीराइट आने का खतरा है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए ये anime EXPLAIN कर रहा हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो पे एक लाइक और इसके नेक्स्ट पार्ट के लिए एक comment तो बनता है। तो चलिए बिना किसी देरी के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं।
और मैं बता दूं, मैंने आप लोगों के लिए इसका ट्रेलर एक्सप्लेन भी किया था, पर वो ब्लॉक हो गया था, तो मैंने उसको कैसे भी करके फिर से री अपलोड किया था, लेकिन एक्सप्लेनेशन पूरी बेकार हो गई थी। लेकिन कोई नहीं, क्योंकि मेरा काम ही है आप लोगों के लिए वीडियोस लाना, तो मैं अपना काम तो करूँगा।
तो चलिए फिर एपिसोड को स्टार्ट ही करते हैं। तो एपिसोड के स्टार्ट में हमें एक व्यक्ति को दिखाया जाता है जिसका नाम क्वान होता है और वो पेड़ों पे जंप मार मार के एक जगह पे जा रहा था जहाँ पे एक बीस्ट था। वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बीस्ट दिख रहा था, लेकिन क्वान उसी के सामने जाके खड़ा हो जाता है तो वो बीस्ट काफ़ी ज़्यादा गुस्सा जाता है और उस पर अटैक करने के लिए आने लगता है। लेकिन हमारा हीरो उस बीस्ट से रत्ती भर भी नहीं डरता, लेकिन उस बीस्ट की काफ़ी ज़्यादा स्पीड थी, वो अपनी काफ़ी ज़्यादा स्पीड की मदद से उस पर अटैक कर रहा था, लेकिन क्वान अपनी पावरफुल पंचेस की मदद से उसको मार रहा था और अपनी काफ़ी ज़्यादा स्टाइल मार के उसको मार ही डालता है अपनी काफ़ी ज़्यादा पावर लगा के, और उस पावर से वो बीस्ट का कोर निकाल लेता है और अपने पास रख लेता है। वो कहता है चलो ये बीस्ट कुछ काम तो आया मेरे। इसके बाद वो एक शॉप पे पहुंच जाता है जहाँ पे हमें वो लेडी दिखाई जाती है जो कि बैठी होती है, और ये लेडी हमको उससे ट्रेलर एक्सप्लेनेशन में भी मैंने एक्सप्लेन किया था, लेकिन वो ब्लॉक हो गया, तो क्या कर सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं और वो लेडी को वो पर्सन यानी हमारा हीरो क्वान उसको वही कोर दे देता है। तो वो लेडी कहती है अच्छा तो तुम्हें फिर से पैसों की ज़रूरत पड़ी, और फिर वो कुछ गोल्ड कॉइन्स उसको दे देती है, फेंक के देती है वो, और क्वान उसको उठाने लगता है। लेकिन तभी वो लड़की कहती है कि लगता है तुम थोड़ा थक गए हो, क्यों ना तुम मेरे रूम में चल के थोड़ा आराम कर लो। वो उसे सेड्यूस करने की कोशिश करती है, लेकिन वो अपना काम ख़त्म करके जल्दी से वहाँ से निकल जाता है बहाना करके। तो ये देखकर वो लड़की भी हैरान हो जाती है। इसके बाद वो कहती है मैं तुम्हें अपने हाथों से जाने नहीं दूंगी। तो उस स्टोर में कुछ लोग बात कर रहे होते हैं कि मिस लियो फाई इस लड़के के साथ इतना अच्छा व्यवहार क्यों करती हैं, कहीं वो इसे दिल तो नहीं दे बैठी। इसके बाद वो दूसरा वाला लड़का कहता है कि क्या तुम्हें पता नहीं है ये वही फेमस वॉरियर है जो किसी से नहीं डरता। इसके बाद क्वान जैसे ही उस स्टोर से बाहर निकलता है तो एक लड़की उसका हाथ पकड़ लेती है। वो लड़की असल में लिन फैमिली की एक डॉटर थी। वो क्वान से कहती है क्या तुम मुझसे शादी करना चाहते हो, तो क्वान कहता है कि तुम्हारी इंगेजमेंट तो किसी और के साथ हो चुकी है। तो वो लड़की कहती है कि वो लड़का बेकार है, वो कल्टीवेट नहीं कर सकता, तो इसलिए मेरा उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो ये सुनते हुए क्वान आगे चढ़ रहा था, लेकिन तभी वो रुक जाता है और कहता है तो मतलब जिस दिन मैं भी बिना कल्टीवेट नहीं कर पाऊँगा उस दिन तुम मुझे भी छोड़ दोगे। इसके बाद क्वान कहता है कि लेकिन पहले तुम्हें मुझमें इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन अब मुझे तुम्हें कोई इंटरेस्ट नहीं है। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। तो जिस पर उस लड़की को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, वो कहती है कि आज तक किसी में इतनी हिम्मत नहीं हुई कि कोई मुझे रिजेक्ट कर सके। इसके बाद जाते हुए क्वान अपना मास्क उतारता है, जिस पर हमें बताया जाता है कि क्वान असल में चू फैमिली का एल्डर सन है। और इसके बाद जैसे ही वो अपने घर में पहुंचता है, उसे अपनी सिस्टर की आवाज़ सुनाई देती है, जिस पर वो गुस्से में गेट खोलता है, जिस पर वो देखता है कि चू किंग उसकी बहन के साथ खड़ा हुआ है। तो जिस पर वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में अंदर जाते हुए कहता है, सुगर यहाँ क्या चल रहा है? और तभी वहाँ पे चू किंग क्वान को देखकर कहता है, तुम बिल्कुल सही टाइम पे आए हो। और तब हमें बताया जाता है कि चू किंग भी असल में एक चू फैमिली का डिसाइपल है। तभी क्वान चू किंग से कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? तो जिस पर चू किंग कहता है, ब्रदर तुम बिल्कुल सही टाइम पे आए हो, असल में मुझे ग्रैंड ग्रैंड एल्डर ने कहा है तुम्हारी बहन से शादी करने के लिए, और इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ। शादी का सुनते ही क्वान गुस्से में खौल जाता है उसका खून। वो कहता है, चू किंग अपनी औकात में रहो, ऐसा तो तुम्हारे सपनों में भी कभी नहीं होगा। गुस्से में देखकर उसकी सिस्टर उसे शांत होने के लिए कहती है। वो कहती है, गुस्से में कोई उल्टी सीधी हरकत मत करो। लेकिन इतने में ही वहाँ पे मिस क्विन आ जाती है और वो कहती है, चू किंग असल में ग्रेट एल्डर का बेटा है और वो सबसे बड़ा बेटा है, और सबसे बड़ा बेटा होने के कारण वो चू फैमिली का फ्यूचर है। और वो उसे लालच देते हुए कहती है कि ज़रा सोचो, अगर तुम्हारी सिस्टर उसके साथ शादी कर लेती है तो तुम ग्रेट फैमिली के मेंबर बन जाओगे, तुम अपनी पूरी ज़िंदगी आराम से ऐश करके बिता सकते हो, तुम्हें अपनी सिस्टर को प्रोटेक्ट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरी मानो तो, तो तुम अपनी सिस्टर की चू किंग से शादी कराने करा देना ही बेहतर है। और तभी क्वान उससे कहता है, मैंने तुम्हें एडवाइस देने के लिए नहीं कहा। वो कहता है, अपनी एडवाइस अपने पास रखो, मैं जानता हूँ मेरी फैमिली एक एवरेज फैमिली है, इसलिए मुझे उसकी फैमिली के साथ कंपेयर मत करो। तो ये सुनकर मिस किन कहती है, चलो तुम इतना तो जानते हो कि तुम्हारे और चू किंग के बीच में कितना गैप है, और वैसे भी हम दोनों की इंगेजमेंट हो चुकी है और आज नहीं तो कल तुम्हें मुझसे शादी करनी ही पड़ेगी। और वो कहती है, यकीन मानो कि तुम इस चू रेसिडेंट में मेरे वजह से ही रह रहे हो, वरना तुम एक दिन के लिए भी यहाँ पे सरवाइव नहीं कर पाए पाते। तो जिस पर क्वान कहता है, क्या कहा तुमने, मैं तुम्हारी वजह से यहाँ पे सरवाइव कर रहा हूँ। वो कहता है, क्या मजाक है, और तुम्हें क्या लगता है मुझे तुम्हारी और मेरी इंगेजमेंट की परवाह है? वो कहता है, मैं चाहूँ तो उसे अभी के अभी तोड़ सकता हूँ। ये सुनकर चू किंग कहता है, सच में?
ये तो फिर बेस्ट होगा। वो कहता है, वाकई में तुम्हारे अंदर काफ़ी काबिलियत है, तुम बातों में किसी को भी हरा सकते पर जहाँ तक बात मेरी और तुम्हारी सिस्टर की है, वो तो शादी की हो, होकर रहेगी। ये कहने के बाद वो उस पर ज़बरदस्त ग्रेविटी प्रेशर से अटैक कर देता है। ये देखते ही गुआन की सिस्टर आ जाती है और कहती है, ठीक है, मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन तभी गुआन उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है, नहीं। और वो अपनी पावर की मदद से उसकी ग्रेविटी अटैक को तोड़ देता है।
और इसी के साथ ही वो उसे एक स्क्रॉल दे देता है।
वो स्क्रॉल एक चैलेंजिंग स्क्रॉल था। चूकिंग उसे खोल के देखता है तो वो देखता है कि वो स्क्रॉल एक चैलेंजिंग स्क्रॉल था। वो स्क्रॉल असल में एक फाइट मैच का स्क्रॉल था। उस स्क्रॉल को देखकर वो कहता है, क्या सच में तुम मुझसे फाइट करना चाहते हो? हँसते हुए कहता है वो। तो क्वान कहता है कि मैं तुम्हें तीन महीने बाद एक फाइट चैलेंज ग्राउंड में मिलूँगा। और गुआन कहता है, अगर तुम ये फाइट जीत गए तो तुम जो चाहो वो कर लेना, अगर तुम मेरी सिस्टर से शादी करना चाहो तो वो भी कर लेना, और अगर मैं जीत गया तो तुम शादी नहीं करोगे और मेरी इंगेजमेंट भी टूट जाएगी, और इसके बाद तुम आज के बाद कभी मेरे घर में भी कदम नहीं रखोगे। तो जिस पर वो मान जाता है और उस पर साइन करके उस स्क्रॉल को उसे पकड़ा देता है। तो सू किंग कहता है, ये गलती तुम्हारी सबसे बड़ी गलती होगी। और इसके बाद वो उस स्क्रॉल को उसको दे देता है और वो मिस कियान भी कहती है कि जब तुम्हारी बहन से सू किंग शादी कर लेगा तब मैं तुम्हारे लिए एक शॉप खुलवाऊंगी। तो जिस पर वो कहता है, तुम्हारी इस मेहरबानी के लिए thank you, पर अब यहाँ से दफ़ा हो। और अब इसके बाद क्वान की सिस्टर उससे कहती है कि तुमने ये क्या किया है, तुम्हें उसे चैलेंज नहीं करना चाहिए था। तो जिस पर क्वान कहता है कि मुझे इन तीन महीनों में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बनना है और उसे दिखाना है कि हम कोई ऐरे गहरे नहीं है जो कोई भी मुंह उठा के हमारे घर में चला आएगा। उसकी बहन देखती है कि क्वान आज कुछ बदला बदला लग रहा है और ये देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है, लेकिन तभी उसे चक्कर आके वो गिर जाती है। असल में उसके अंदर एक आइस मार्शल सोल है जो कि या फिर आइस पॉइजन कुछ भी समझ लीजिए आप, मैं इसके बारे में बता दूं। ये जो कोई यूज़ कर लेता है उसके लिए आइस की पावर है और जो नहीं कर पाता है उसके लिए पॉइजन है। वैसे मैंने आपको ये पहले ही बता दिया, लेकिन हमें ये आगे स्टोरी में पता चलेगा। इसके बाद उसका भाई उस मेड को थोड़े पैसे देता है और कहता है कि ये लोग किसी डॉक्टर को बुला के लाओ, और वो खुद जाता है मेडिसिन हर्ब्स लेने। लेकिन तभी उसकी बहन कह सोचती है कि आखिर हमा मेरा भाई इतने पैसे कहाँ से ला रहा है। इसके बाद क्वान को हम देखते हैं जंगल में, जो कि नेचुरल मेडिसिनल हर्ब्स ढूंढ रहा था और ढूंढते ढूंढते वो बोल रहा था कि आम लोगों को इन नेचुरल हर्ब्स के बारे में कुछ नहीं मालूम, लेकिन मुझे मालूम है कि वो कहाँ उगती हैं। ये कहने के बाद वो एक नेचुरल हर्ब को ढूंढ लेता है और ज़मीन से उसे उखाड़ लेता है। उसके बाद उसको और भी हर्ब मिल जाते हैं तो वो सारे हर्ब को उखाड़ने लगता है। उसे काफ़ी जल्दी हर्ब मिल गए थे। इसके बाद वो कहता है, मुझे सारे हर्ब्स तो मिल गए हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये थोड़ी देर के लिए ही मेरी सिस्टर के उससे पॉइजन से मुक्त कर सकते हैं। इसके बाद वो वहाँ से जाने लगता है और दौड़ दौड़ के जा रहा होता है, लेकिन तभी उसको महसूस होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है तो वो कहता है कि कौन है, बाहर आ जाओ।
है।
तो कहने के साथ ही कुछ लोग वहाँ पे बाहर आ जाते हैं।
ये
ये लोग भी असल में चू फैमिली के मेंबर्स ही थे और उनमें से एक लड़के का नाम होता है चू यान। वो कहता है कि मैंने सुना है कि तुमने मेरे सीनियर ब्रदर को एक चैलेंज दिया है, मैंने सोचा भी नहीं था तुम जैसा एक लूज़र मेरे सीनियर ब्रदर को चैलेंज कर सकता है। तो चू यान को देखकर क्वान को कुछ याद आता है। आज से एक साल पहले मिस क्वान मिस क्वान को इसने छेड़ा था, इसलिए इसे इसकी फैमिली से बाहर निकाल दिया गया था, लेकिन इसके सीनियर ब्रदर के वजह से उसको वापस रखा गया था।
इस
और अब क्वान उन लोगों से कहता है तुम लोग मुझे बताओ तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो। तो चू यान उसके हाथ में नेचुरल हर्ब्स देखता है तो वो कहता है मुझे वो नेचुरल हर्ब्स चाहिए। तो जिस पर क्वान सोचता है थोड़ी देर, उसके बाद कहता है तुम्हें ये चाहिए तो ये लो, और वो फेंक देता है उस मेडिसिन को, वो कैच कर लेता है उस मेडिसिन को।
तो
इसके बाद वो क्वान वहाँ से जाने लगता है तो उसे देखकर वो लोग भी वहाँ से जाने लगते हैं और जाते जाते वो लोग उसका मजाक उड़ाते हुए जाता है। वो कहते हैं कि हमने सोचा नहीं था ये लड़का आज भी उतना बुज़दिल होगा जितना वो पहले था। और वो लोग कहते हैं यकीन नहीं आ रहा कि इसने चुकिंग को चैलेंज किया। इसके बाद चुयान को देखते हैं जो कि एक पेड़ पे बैठ के अपना मास्क लगा लेता है और अचानक वो उनके सामने आ जाता है। उसे देखकर सब लोग कहते हैं कि कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो।
रहे हो।
क्वान कहता है कि तुम लोगों के पास जितना भी जो कुछ भी है सामने निकाल के रख दो, वरना तुम लोग बहुत मार खाने वाले हो। उसे देखकर एक बंदा पहचान जाता है कि ये तो वही थियान रैंकिंग वाला वॉरियर है। और तभी चुयान कहता है तुम लोग डर किस बात पे रहे हो, हम लोग बहुत सारे हैं, हम लोग मिलकर इसे हरा देंगे। और वो अपनी पावर का यूज़ करने लगता है, तो जिस पर वो सभी अपने पावर का यूज़ करने लगते हैं। तो जिस पर तो जिस पर क्वान अपने एक ही पंच में एक बंदे को नॉकआउट कर देता है। इसके बाद वो उन सभी को बहुत मारता है। ये फाइट तो काफ़ी बढ़िया चल रही होती है। वो उठा उठा के पटक रहा था सबको, एक एक मुक्के मार रहा था और वहाँ पे कोई उसको छुप के भी देख रहा था। और तब वो सबको एक एक मुक्का मार के वो उस क्वान के बच्चे को उसको मार के मुक्का और उसके मुंह से खून निकल आता है। और तभी वो उसके पास जा रहा था और उसके पेट पर एक पैर रख देता है काफ़ी पावरफुली, तो जिस पर उसके मुंह से दोबारा से खून आ जाता है, ब्लड वॉमिटिंग वो कर रहा होता है। इसके बाद वो अपनी स्पिरिचुअल रिंग उसको देख देता है, तो जिस पर वो कहता है कि क्वान कहता है कि तुम मुझे ये पहले दे देते तो इतना मार नहीं खाते, और वो वहाँ से जाने लगता है। और दूसरी तरफ वो सभी लड़के वहाँ से दुम दबा कर भाग जाते हैं। और हम क्वान को देखते हैं जो कि अपने घर की तरफ जा रहा होता है, लेकिन तभी उसे पता चल जाता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है, इसलिए वो वहाँ से छुप जाता है और अपना मास्क हटा लिया था उसने, इसलिए वो कहता है कि जो भी है वो बाहर आ जाए।
और हम देखते हैं पीछे एक लड़की है जो कि चोरी छुपे कुआन के पीछे आ रही थी और कुआन भी पहचान जाता है कि ये कौन है। इसके बाद वो वहाँ से छुप जाता है तो वो लड़की वहाँ पे भाग भाग के आती है, वो देखती है कि वहाँ कोई नहीं। इसके बाद कुआन अचानक से आता है और उसको एक पेड़ के दबा देता है और कहता है कि मिस लियू, आप मेरा पीछा कर रही थी? तो जिस पर मिस लियू कहती है, मैं भला तुम्हारा पीछा क्यों करूँगी? वो कहती है, मैं तो बस यहाँ से गुजर रही थी और तुमने मुझे पकड़ लिया। वो कहती है, मुझे मालूम नहीं था कि तुम ही वो वॉरियर हो जिसे सब त्यान रैंकिंग का वॉरियर कहते हैं। वो कहती है, मैं जानती हूँ कि तुम एक तियान फैमिली के बेकार यंग मास्टर हुआ करते थे। तो ये सुनकर क्वान कहता है, तो मतलब इसका ये है कि तुमने सब देख लिया है। तो जिस पर मिस ली कहती हैं कि तुम मेरा यकीन करो, मैं तुम्हारे बारे में किसी को नहीं बताऊंगी। और इसके बाद उन दोनों की आंखें लड़ जाती हैं और तब मिस लियो अपनी खूबसूरती का झांसा देते हुए कहती हैं, क्या तुम मुझे मारने की सोच रहे हो? उसके बाद तब फिर से वो लोग एक दूसरे की आंखों में देख रहे होते हैं। इसके बाद कुआन कहता है, मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो तुम्हारी खूबसूरती के झांसे में पड़ जाए, इसलिए शराफत से अब ये पिल खा लो। और उस पिल को देखते हुए वो कहती है कि ये क्या चीज़ है? तो वो कहता है कि ये एक पॉइजनस पिल है। और वो कहता है कुआन कि और इसका एंटीडोट सिर्फ मेरे पास है, अगर तुमने किसी को मेरी सच्चाई बताई तो मैं तुम्हें वो एंटीडोट नहीं दूंगा और तुम मारी जाओगी। और वो कहती है कि अगर मैंने ये नहीं खाई तो फिर तुम क्या कर लोगे? तो वो उसे ज़बरदस्ती खिला देता है और कहता है कि तुम कैसे नहीं खाओगी? तो जिस पर वो खांसने लगती है और क्वान वहाँ से निकल जाता है। तो ये देखकर मिस ली कहती हैं कि ये जो तुमने आज हरकत की है इसके लिए तुम्हें आगे पछताना पड़ेगा। इसके बाद क्वान जैसे ही अपने घर की डोर को खोलता है वो शॉक हो जाता है और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। तो प्लीज़ इस वीडियो पे वन के व्यूज़ और कम से कम हंड्रेड लाइक तो कंप्लीट करा दीजिए। तब तक के लिए बाय।